गन्ने की रिंग पिट मेथड से अगर बुआई की जाए तो बहुत अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है। रिंग पिट मेथड से गन्ने की बुआई कैसे करें, इसके लिए ज़रूरी है कि पिट बनाए जाएँ और पिट्स की जो सेंटर से सेंटर की दूरी है, यानी गड्ढे की बीच से बीच की जो दूरी है, वो पाँच फीट रखी जाए और गड्ढे का जो व्यास है, वो लगभग पचहत्तर सेंटीमीटर से लेकर के नब्बे सेंटीमीटर के बीच में रखा जाए। बिल्कुल बराबर नहीं हो पाता है, लेकिन पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर के बीच में उसको रखा जाए और एक गड्ढे में दस से बारह टुकड़े समान दूरी पर रखने चाहिए और ये ध्यान रखना चाहिए कि मिट्टी जो इसके ऊपर डाली जाए वो दो तीन सेंटीमीटर डाली जाए। यहाँ आप जैसा कि देख रहे हैं इस वीडियो में गड्ढे बनाए गए हैं, इसमें प्लांटिंग की जा चुकी है, लेकिन गड्ढों की थोड़ी गहराई अगर और अच्छी होती तो शायद और बेहतर इसका उत्पादन लिया जा सकता है। इसका किसान भाई विशेष तौर से ध्यान रखें। और इसमें एक देखिए बगल में नाली दी गई है जिससे इसकी सिंचाई आगे की जाएगी, उसी में इंटरक्रॉप भी भिंडी लगाई गई है। अगर इसी नाली से ये थोड़ी सी गहरी नाली अगर बनाई जाती है, इसी नाली से इन गड्ढों को, पिट्स को जोड़ दिया जाएगा और हल्का हल्का पानी जितनी आवश्यकता होगी उतना पानी दिया जा सकता है। रिंग पिट मेथड में ये ध्यान रखें कि जब बुआई करें तो बुआई करते समय एक आँख के टुकड़े का प्रयोग करें। पहले जो रिंग पिट मेथड का प्रयोग किया जाता था वो दो या तीन आँखों का प्रयोग करते थे, बीस पच्चीस टुकड़े लगते थे। उसकी जगह पर अब एक आँख के दस से बारह पंद्रह टुकड़े में आप बुआई कर दें जो समान दूरी पर इसके अंदर लगाएंगे। और एक पिट में करीब पचास ग्राम जो आपकी सिंगल सुपर फास्फेट है, यूरिया है और म्यूरेट ऑफ पोटास है, एक एकड़ के लिए चार बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग म्यूरेट ऑफ पोटास, एक बैग यूरिया का मिश्रण बना लें और हर पिट में लगभग पचास ग्राम इसको डाल दें। ये पर्याप्त मात्रा हो जाएगी जिससे हमारा गन्ने का उत्पादन आसानी से लिया जा सकता है। और साथ में जो आपकी कार्बनिक खादें हैं, कंपोस्ट खाद है, वो जुताई के समय ही प्रयोग कर लें। रिंग पिट मेथड का जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि इसमें धीरे धीरे मिट्टी आपको गिरानी पड़ेगी। चारों तरफ से इसकी निराई गुड़ाई और जुताई कर सकते हैं, तो इससे कई बार पेंडी ली जा सकती है। एक एकड़ में करीब 1800 से 2000 गड्ढे आपके बन जाएंगे और उससे आपका एक उद्देश्य होना चाहिए करीब 50 गन्ने से 55 गन्ने एक पिट में बनेंगे और इससे हम भरपूर उत्पादन 80 किलो से लेकर के एक कुंटल तक ले लेंगे, जिससे हमारा रिकॉर्ड स्तर का उत्पादन लिया जा सकता है।
इस मेथड में ये बहुत बड़ी संभावना रहती है कि हम बहुत बढ़िया उत्पादन ले सकते हैं और शायद इससे ज़्यादा उत्पादन किसी अन्य विधि में लिया जाना संभव नहीं है। लेकिन किसान भाइयों को थोड़ी सी दिक्कत इस मेथड में लगती है, चूँकि मेहनत ज़्यादा लगती है। लेकिन अगर किसान भाई इसको प्लांटिंग समझ लें, जैसे पौधे लगाते हैं, तब इसमें दिक्कत नहीं आएगी। और तीन बार, चार बार इसमें पेड़ी लें तो अच्छा उत्पादन होगा। जय हिंद, जय भारत।